आज शाम में जैसे ही ए माईएम चीफ ने अपने ट्विटर हंडिल से यह सुचना दी कि उनके काफले पे अटेक हुआ है और वो ठीक है इस सुचना पे पुल्स ने तुरित कारवाई करते हुए जहां पर यह घटना होना बदाया जा रहा है वहां पे लोगों को हिरासत मिलि पुश्रों को और वहां की वीडियो फुटिजेज निकालने के बाद से ऐसा लग रहा है कि दो वेक्ति उन्हें इसमें फाइरिंग की है जिसमें से एक वेक्ति हिरासत में लिया गया है वो उसका नाम सचीन है और वो बादल पूर्थाना शेक्र गौतंबुन नगर का रहन वारे जो सुचना दी जा रही है उसको डेवलप करके और बहुत शिगर ही हम लोग इस पूरे के इसका परदाखाश करेंगे कि अटैक का क्या कारण था लेकिन सबसे संतोस की बात यह है कि पूलिस की जो प्विक रियाक्शन के कारण एक वेक्ति हिरासत में लिया गया है औ और वीडियो फुटेर से असपस्ट है कि वो उस घटना में शामिल है और इसके दूसरे साथी की भी तलाश की जा रही है अभी मौके पे हमारे वहां के मेरट के आईजी मौजूद है विस्तित पूश्टाश की जा रही है जब तक सभी चीजें पूश्टाश के बास हो नहीं है